विद्यार्थियों आप सब्दा स्वागत है व्याकर्ण दीक नमी जमादे विच आज जसी पढ़न जा रहे हां एक नमा टॉपिक विश्रामचिन इसनू तुसी छोटियां जमातां तो ही पढ़ दे आरे हों आज जापां जानांगे कि विश्रामचिन कहें दे किसनू हन इना दी वर्तों या गल्त वर्तों दे नाल की फार्क पेंदा है वाग दे आर्थां दे उत्ते हर एक विश्रामचिन वाखवख कार्ज करदा है ओट केडे प्रकार्दे नाल कित्ते लागड़ है ऊसे बारे आपां जानकारी लेनी है इस वीडियो दे विच ता सबतों पहला आस बौल नुए जो उत्राइजधा थैरा ओंदे हम जिमें मैं हुन बोल्रेया हां तिभालण विले किते में रोग दा हां किते मैं लेज़ा बदल जांता है मेरा था ओहो जिड़ा लेजा बदल दा है या उत्राइज़ा ओंदे हम उन्ना नू लिख्ट देव च दर्शाउँ विश्राम तो पाव रुकन तो है, हरे एक जड़ा चिन है, ओह रुकन लई ही नहीं बारतिया जानाना, सान्जे रूप दे विच एहे शावत बारतिया जानना है. ता साढ़े बोलन विले जदो असी किसे नाल गाल कारदे हाँ ता साढ़ा किसे बिले लहजा बदलदा है किसे असी रोकदे हाँ बोलन विले ता है सानु पता लाक compromLab पर उसे गालनु ये लेख्त देवेच सामने वाले नू दसना होवे कि जदों आपा उथे हाजर ना हुए ते ओस गालनू पड़े आपने जड़े पाव हन आपा जड़ी गाल कहना चौने हाँ ओस गालनू हो उसे ही रूप दे वेच समझ लवे जड़ी आपा गाल कहना चौने सी तो उस देले कोश चिनना दी वारतों किती जड़ी है ते उनना नू ही यसी विश्राम चिन कहने हाँ विश्राम चिन कई प्रकार दे हन ते उनना दी वारतों भी वख वख है एक विष्राम चिन दे था ते दूजा चिन लॉन दे नाल या चिन ना लॉन दे नाल आर्थ विच वाग दे अर्था दे विच बहुत सारा फार्क आंदा है या अर्थ दे नर्थ हो जान्दे हन इनन उसी कुष उदार ना दे रही समधे हन ते हरेक चिन दे बारे असी गल करांगे कि उस चिन दी वर्तों कित्थे ते किमे हुंदी है ते उस दी वर्तों करन दे नाल की फर्क पेंदा है होनसी कुश उदार ना दे रही समिदे हां कुश वाख हन साड़े कोल ते उनना दे रही समिदे हां कि विश्राम चिन दी वर्तों एक था करन दे नाल या उस दी वर्तों किसे होर था करन दे नाल या ना करन दे नाल वाख दे अर्थां उत्ते की फार्क पेंदा है साड़े कुल वाक लिग्या हुआ है चोर जावे ना फड़ो असी एथे रोक दे हाँ चोर जावे ना फड़ो एथे चोर नू रोकन दे लई क्या जा रहा है क्यो जावे ना एथे रोक दे हाँ एसे वाक नू जदो असी एथे कॉम्मा लाके पढ़ दे हाँ, चोर जावे ना फढ़ो, वाक हो ही है, एक कॉम्मा दा थां बदल गया, एथे है ना तो बाल सी, एथे ना तो पहला आ गया, ता एथे चोर नू जान दे ले क्या जा रहा है, पाव उसनू फढ़ना नहीं है, उसनू जान दे लो, वाक ए इस तो बाद असी विश्राम जिन्ना दी वरतों कर दे हां, ते देख दे हां कि किमें किमें अंत्रों दा है, एह वाग जे मैंस तरीके दिनाल बोला कि ओ आ गया, तब आप मैं इस दे बारे सूचना दे रहा हां, दस रहा हां, कि किसे दे बारे में थो पुछ्या सी कि ओ आया या नहीं आया, ता मैं दस रहा हां कि ओ आ गया, सदा आर्नवाग है, ते सदा आर्नले जे चे मैं बोल रहा हैं कि सूचना दिती, ओ आ गया, ता एस वाग तो ता बाद लगवा, डंडी दा निशान, जिन्नू पूर्ण विराम भी कहले आ जान्दा है, होण जे एही प्रश देवेचे दसना होवे, तासी एक चेन लौने हां, प्रशन चिन, प्रशन वाचक चिन, ता एसंतों जिड़ा पढ़न वड़ा हुआ, एप आवल हुआ कि एथे प्रशन पुच्छया गया है, एचेन दस रहा है, कि एहे प्रशन पुच्छया जा रहा, कि ओ आ गया, होण ए यही जे हरा निव्यक्त करनी होवे आपानू किसे दे और दी उमीद ना होवे त्या आपा उसनू आए होए नू देखके कहिए कि ओ आ गया ये ता हुण जिदों बोलन दाले जाए ओधों ता पता लग रहे है कि हरा निव्यक्त कीती जारी है लेकिन इसनू लेखत रूप असी केड़ा चिन लामागे विस्मक दा चिन लोने आहा तै फिर जिड़ा पढ़न वड़ा हंदा है उस समझ जानदा है कि एथे एस वाक्ते विच हरा निव्यक्त कीती गई है वाक एक कोई सी ओसनू तेन बार लिख्या ते तिन्ना बार असी वाक्ष वाक्ष विश्राम च अड़ाड कर दे हैं इनन वसी वाक्ष वाक्ष उदार ना दे रहीं अग्गे एक एक करके विचार दे हां ता सारे तो पहला आसी देख देहां डंडी दा निशान जीनू हिंदी दे विच पूर्ण विराम भी कहले आ जान्दा है पूर्ण विराम दा मतलब पूरे तौरते रुकना पूरा विराम ए जड़ा चिन है ए विचराम दा यानि की ठहरा आदा चिन है जदो वाक्ष पूरा हो जन्दा है ता वाक्ष तो बाद इस चिन दी वर्तों किती जन्दी है पाव वाक्ष पूरा हो गया ते ओस तो बाद होन रुकना है पूर्ण रूपतों ते वाक दे आंत विच एहे चिन लाया जान्दा है सारे प्रकार दे वाग जड़े असी इस दो पहला कीते सीगे सदार्ण वाग असी कीते सीगे संजुक्त वाग कीते सीगे ते मिश्रित वाग कीते सी उन्ना दे आंत दे विच एस चिन दी वारतों कीती जान्दी है एक ता इहे गल जदो असी वाक नू पूरा कर लेने हैं ते उस दे आंत दे विच एहे चिन लाय जानता है डंडी दा पूर्ण विराम दा इस दा चिन है जिड़ा वो एस प्रकार दा है एक डंडी लाग दी है इस प्रकार दे नाल वाक दे आंत दे विच असी बजार जा रहे हां वाक पूरा हो गया ते वाक दे खेर दे वेच पूर्ण विराम डंडी आगी होन एथे आपने शैर दा ना दसो प्रशन पुच्या गया पर आज्या दे रूप दे वेच पुच्या जा रहे आज्या हुकम दित्ता जा रहे अपनिशार दा नाम दसो, जिदों प्रशन आग्या दे रूप दे वेच पुछया जावे, जिमें 200 करो लिखो, एस प्रकार दे जिदों शाब्दाउं दे हन, दस्सो करो लिखो जिमें हिंदी दे विच पड़ देओं प्रशन लिखिए उत्तर दीजिए उसे दा ही अन्वादा है दस्सो करो लिखो जिदों आज्या हुकम होवे ता ओदों चाए हो पुच्छा ता प्रशन गया है जिमें होन मैं तोहा नू कमा कि अपने शैरदा ना दसो ता तुसी अपने शैरदा ना दसोंगे पुच्छा ता मैं प्रशन है लेकिन है आज्या हुकम दे रूप दे विच है ता प्रशन हैगा चाई पर इत्थे आज्या है ता एस दे अंत दे विच भी डंडी दा निशान लाया जन्दा है चिन लाया जन्दा है गुरुबाणी दे विच दो डंडियां वरतियां गही है हन गुरुबाणी नू तुसी पढ़ दे हो जिदों देख दे हो सोटियां किताब बादे विच भी है कुछ ते ओ दे अखीर दे विच एक डंडी दी था, वाका दे अखीर दे विच एक डंडी था, ते दो डंडियां दी बारतों हुई है, जिमें साथे कोल एक तोक है, गावय को तान हो गया किसा है, तान, एथे तुसी दो डंडियां देख रहे हैं, एक गुरुबाणी दे विच ही बारतियां गें हैं, एथे दो री है ही डंडी, दो, एहे गुरुबाणी देविच्छान, अगले विश्राम चिन वाल वादे हां सी, अगला विश्राम चिन है प्रशन चिन, जदों कोई प्रशन पुछा जान्दा है, तो उस देखीर देविच, प्रशन वाचक चिन दी वरतों हुंदी है, जिमें प्रशन पुछा जान्दा है, उस देखीर देविच, प्रशन वाचक चिन दी वरतों हुंदी है, तो स्कूल दा काम क्यों नहीं कीता, तो उस देखीर देविच, प्रशन जदों पुछा जान्दा है, तो उस देखीर देविच, प्रशन वाचक चिन दी वरतों हुंदी है, एक गालापा पहला भी कर चुके हैं डंडी दे विच प्रशन जिदों आज्या रूप दे विच होवे ओदों प्रशन वाचक चिन दी वारतों ना करके पूर्ण विरामदी डंडी दी वारतों किती जांदी है जिमें तुहाँ डार ना दसो है ता प्रशन लेकिन आज्या अगला चिन है साधे कोल विस्मक चिन विस्मक एक शावद छरेणी भी है ते एदा जिड़ा चिन होंदा है ओहो एस प्रकार दिनाल होंदा है डंडी दे थले बिंदी ए चिन खुशी गमी हरानी पै प्रशन सा आदे पाव परगड करन दे लई लाया जन्दा है पाव जिड ऑमी हरानी पै प्रशन सा आद वाली बन जान दे हन प्रसांग देंशार कि में? वा किनना सुना फोल है प्रसंसा किती गई ते प्रसंसा दे पाव यक्त कर ले चिन रूप दे वेच यप येस चिन दी बारतों किती जान्त है जिमें माता केंप यप ये कि हाई मेरे चान पो चिन लाया गया है हरा नी हैं तू फेलो गया ता हैं तो बाद असी विस्मिक दा चिन लाया कि किसे देशा नू पास हों दी उमीद सी पर वो फेलो गया ते जिदों असी चिन रूप देवेचे दर्शवना है लेख्त रूप देवेचे दर्शवना है तसी एस चिन दी वारतों कर दे हाँ एसी विस्मिक चिन अगला चिन है कामा जिसनू कामा कैद नहा सी पाशा दे विच्च इसनू अलप विराम चिन भी क्या जान्दा है पूर्ण विराम सी डंडी पूर्ण विराम पूरे तोरते रुक्या जान्दा है ओथे एस चिन दी वरतों कीती जान दी है तेहे शावद दे अग्गे वाग्द अग्गे एस प्रकारदेनाल थल्ले लगदा है एस प्रकारदा चिन बना के थोड़े जे ठैरा आनू परगट करन दे लई एस चिन दी वरतों हुन दी है केड़े प्रकार देनाल? जिमें आसी कई सारे नाम शब्द बोलाँगे, घौन शहना दे नाम एक कोजे है, इनानू एहे कठे नाहोजान, इनानू आडड़ दस्षन देलेगी असी थोड़ा थोड़ा रुखांगे, ते धोड़ा रुखन देलें असी कौमा छन दीवार्तों करदे हाँ, जिमें असी साधे कोड कई सारे शैरां दे नाम लिखे होगे हाँ ते एनना शैरां नूँ असी बाखवाखो चार्न करन दे लई पावे इकठे नालगण, तासी थोड़ा थोड़ा रुकांगे थोड़ा रुकन दे लई, असी इस कौमा चेन दी बारतों कर दे हाँ ताह पंजाव दे कोई शैरां दे नाम हाँ ताह उनना दा उचार्न कर दा है मैं जिमें लोदे आना थोड़ा या रुक्या, फेर जलंदर, अमरसर, बठिंडा, ते, पटे आला, पंजाव दे, परसेद नगरहन इस सारे शैरहन तेना दे उचार्न तो बाद मैं थोड़ा थोड़ा रुक रहां क्योंकि एथे कॉम्मा दा चेन लग गया है, ते कॉम्मा दा चेन सानु पढ़न वेले दासदा है कि असी थोड़ा जा रुकना है जिमें गुरु जी नू कहना होए मास्टर जी, आज तुसी ही छुटियां दा काम वेखना है जिथे असी थोड़ा जा रुक दे हां, थोड़ा जा रुक दे हां, अलप विराम लेने हां, ता उत्थे कॉम्मा चिन दी वरतों किती जान दी है खेती, मशीनी होगी, था था टू बैलते, ट्रेक्टर चल रहे हन, पिंडा दी नुहार बदल गई है ता असी जिथे भी थोड़ा जा रुक दे हां, एस कॉम्मा चिन दी वरतों किती जान दी है, एस परकारदिनाल एस दे कुश होर भी उप्योग हन, असी देख देख दे हांना नू जदों असी कहने हां हां जी या नई जी, किसे सवाल दे जवाब देवेच हां या नई, हां जी, नई जी कहने हां, तो ओड़ो थोड़ा जया रोक दे हां केड़े प्रकारदिनाल, हां जी एक अलती मैठों होई है नहीं तुसी इस तरह बिणा कुछ खादे पीते नहीं जा सकते नहीं हाँ इनना शवदान तो बाद कौम मादा चिन लाया जन्दा है जदों किसे दे कहे हुई शवदानू असी डवल इन्वाइटेड कौमाज दूरे पुठे का में शुरू कर दे हाँ तो ओदों भी थोड़ा जा रुक दे हाँ ओस तो पहला भी कौम मादा चिन लाया जन्दा है जिमें गांधी जी ने कहा असी एथे रुकांगे की कहा करो या मरो दूरे पुठे का में शुरू होन तो पहला इस चिन दी बारतों कीती जान दिया क्योंकि असी रोक दे हाँ थोड़ा जा इस भागदा जड़ा उचारना वो इस परकार देना लाया गांधी जी ने कहा थोड़ा रुके इसलिए कौमा दा चिन करो या मरो प्रेम प्रकासिंग ते हरकीर सिंग पाशाविग्यानी हन दो नाम हन साड़े कुल होन जी असी ये विच्च किते कौमा ला दिये ता हे नाम तेन बन जानगे जिमें हे नाम ता एक ही है प्रेम प्रकासिंग हन पाशाविग्यानी ता ये नाम ता एक ही है पर जी असी कौमा लादिये इसने विचाले किते ताही नाम ते न बन जानगे किमें प्रेम प्रकासिंग ते हर्कीर सिंग पाशाविग्यानी हैं उने हे एक नाम शवद सीगा एक ही बंदे दा पाशाविग्यानी दा नाम है प्रेम प्रकासिंग इनानी पाशाविग्यान ते काम कीता है ता इस अगला चिन है साड़े कोड़ पुठे का में एक है रहे ते दूरे दोना परकार दे हम दे का Municipal टे दूरे इस परकार दे नाल में ते दूरे इस परकार दे नाल एसनु याद रखने लई हैसी इसदी तुलना ची कि दे नाल कर साथे क्योंकि विद्यार्थी इना दी बनावट बनाओंदे हो ये कई बार गल्त कार दिन दे हन यानि कि उपपर तो बना दिन दे ये इस तरीके देनाल ये गल्त है इस दी बनावट जड़ियां इस दी बनावट जड़ियां बिंदियां वो थल्ले बांदियां इसनों याद रखन तुसी श्याट निनाण में 6-9 यह याद रख सकते हों यह जड़े चिन है ऐस प्रकार दिनाल बनाए जान दे हैं किसे दे कहे होए या किसे दे लिखे होए शावदा नू जयों दा त्यों लिखन दे लई एस चिन दी बारतों किती जान दी है जमेश वासचंदर बोस ने कहा यह उन्ना दा वाक है तुसी में नू खून दे हो मैं तुहाँ नू जादी दे मागा उन्ना दे वाक नू जयों दा त्यों लिखन लई अंग्रेजी दे वेचे जिसनू तुसी बोल देओ सेम टू सेम डिटो बिल्कुल उससे प्रकार देना लिखन लई उसनू वाक नू दूरे पुठे काम में दे वेचे रख्या जान दा है तो उस तो पहला जड़ा चिन हु कोई भी पूर्ण विश्राम है चाहे हो परशनवा चक्चिन है उसनू उस्तो पहला ही लाया जानता है जिवें मोख़ दे आपक जी ने कहां मोख़ दे आपक जी दे शावदानू असी दूरे पुठे का में दे वेचे रख्या एस प्रकार देनाल एथो उन्ना दे शावद शुरू हों दे आन, मैं हमेशा में दे लगन वाले विदयार्थिया दी कदर करदा हां, पूर्र विराम लाग गया, ते उस तो बाद असी दूरे पुठे का में बंद कर दे आता है। एननु एकेरे पुठे काम्यां दे रूप देविच भी बरत्या जनदा है, ओके में किसे पुस्तक दा ना लिखना होए जाता, किसे अखवार दा नाम लिखना होए, किसे दे कहे होए एक या दो शब्द हुन देyनौँ, पूरा वाकना होके कोई एक्की शब्द होए, दो श सिद्ध रचना है चिट्टा लहू उन्ना दे नावल दा नाम है उन्ना दी रचना दा नाम है ता असी एसनु इक एरे पुठे कामे दे विच लिखया है थे अहां एक शब्द है कि सिद्ध कहा होया एस वाग दे विच ता असी एसनु इक एरे पुठे कामे दे विच रख्या है जिम चिति गुंहें रास्थान पत्री का रास्थान दा प्रसिध अख़वार है तर्वास्थान पत्री रख़द हो थे उक एरे पुठ़े 하는 धिष्ट, उक रा करने के उसे vet अधिया घान के जिया एक जान थे इस निश्द की एना देवेचे असी थोड़ा थोड़ा रोक देयां, ता पहला दा जड़ा चिन असी कीता सिगा, कौमा दा, ओ एथे लग गया है, क्योंकि असी थोड़ा रोक रहे हैं, ता ये जड़े असी चिन असी थोड़ा कर चुके हैं, उन्ना दा वीत्यान रखना है, नाल-नाल. किसे नाट की वारता लाब तो पहला एस चिन दी वारतों किती जांदी है नाटक लिखना होए उस दा वारतलाप उस दे पातर लिखे हुंदे है न ते फिर अग्गे उन्हा जड़ा डायलोग हुंदा है वारतलाप हुंदा है मास्टर जी मेरा साइकल पंचर हो गया सी नाम तो बाद एथी दुबिंदी लाई जाओगी ठीक है जाओ बैठो जडि वरतों वी किती जासकती है एस तो लावा दुबिंदी दिवारतों समा लिखन लई भी कीती जान दिया है जिम आसी लिखना होए आठ वज के पंताली मेंट ता आठ तो बाद दुबिंदी ते पंताली आसी इस परकार दिने नाल लिखांगे पाव समा दसन दे लई कांटे ते मिंट दे वेच दुबिंदी दा निशान लाया जानता है खोर देख दे हाँ जोडनी जोडनी दा अर्थ है जोडन वाली ए चिन एनना होंदा है डैश ते जोडनी एक को जे होंदे आन पर डैश जोडनी तो दुगना होंदा है जोडनी है जिड़ी हो डैस तो अद्धी हुंदी है इसनों शवदानों जोडन दे लई वर्त्या जान्दा है जिमें इसा डिकोल शवदा है चा पाणी दो शवद जिदो सी जोड के लिखने हो न वो सार्थक भी हो सकते हैं दोने शवद ते एक शवदा है जिड़ा सार्थक ते दूजा निरार्थक भी हो सकता है जिमें कैदने हैं पाणी तानी पाणी ता हो दे वेचे सार्थक है पर तानी है जिड़ा हो सार्थक नहीं है ता सार्थक शवदान दे विचाले सार्थक निरार्थक शवदान दे विचाले इकको ही पाव देन वाले शवदान दे विचाले, विरोधी शवदान दे विचाले, एस चिन दी बारतों की इत्ती जांदी है, चा पाणी, सोख दुख, एदोने विरोधी शवदान, देन रात, पलाबुरा, एवी सारे विरोधी शवदान, लाल सूहा, लाल दा मतलब ता ला लास या श्या भी काड़ाई हन्दा है ता इहे इकको अर्थ देन वाले शवदां दे विचाले भी जोड़नीदा चिन लाया जान्दा है होर देख दे हाँ शोट मरोडी ए चिन है जड़ा पंजाबी देविच विशेश है लिखन देविच ता शावद है जड़ा हो संखेब लिखे होंदा है पर बोलन देविच पूरा होंदा है जिवे असी बोल दे हाँ उत्ते पर उस नूँ छोटा रूप बना के लिखन दे लई असी लिखत देविच एस परकार दे नाल लिखतने हाँ इस दा पूरे एखा कई बार एस परकार नाल होंदा है कि एक पंजाबी दा योजग है अते इस नूँ ते भी लिख ले जन्दा है इक कोई अर्थन अते तित्ती जिमें राम ते शाम राम ते शाम पर जिदों असी एस चिन दा निशान लादनिहां ता इस दा पाव है उत्ते इस ते है यानि कि अते दा संखेब रूप पर जिदों आहा चिन लादता जांदा है ता इस दा पाव है उत्ते इसे प्रकार नाल वेच नू इस प्रकार दिनाल लेख देता जान्दा है चच्चा लेख के उस्तो पहला आही निशान ता इस दा पाव है वेच एहे शोट मरोडी दा चिन है जड़ा शावद बोलन वेच पूरा होंदा है एहे लमाई वेच जोड़नीतों कोज बड़ा होंदा है इस दी वारतों अचानक याद आई किसे गाल लई किती जान्दी है जिमें असी गाल कारेसी एस मादी शीद पाख सिंग होनसी दसिये की शीद पाख सिंग केड़े ओपाख सिंग जिसने देश दी अजादी लई फांसी दा रसा चुमलिया सी दी याद विच बनाई होई है कोई अचानक याद आई ते उस दे बारे विस्तार देन दे लई एस चिन दी वारतों किती जान्दी है इनना खेता विच कोई भी फासल मकीक माद मेरचां जो भी भी जोई जावे ब्यान्त हुन्दी है जो गल अचानक त्यान दे विच आवे उसनों लेखत रूप दे विच दसन दे लई एस डैश दा चिन लाले आ जान्दा है और देखने हैं आसी बिंदी दी वारतों किते हुन्दी है एहे बिंदी शाब्द दे अग्गे एस पर कारदिनाल थल्ले लाई जान्दी है जिमें एथे तुसी लिखी हुई देखने हो शाब्दा संखेप रूप लिखन दे लई एस दी वारतों हुन्दी है शावदान दा संखेप रूप जिवें एक डिगरी है M, B, V, S ता M तो बाद, बिंदी, B तो बाद, फिर B तो बाद, S तो बाद M, L ले तो बाद, ये भी संखेप रूप है, बिंदी लाई जान दी है M, P, S तो बाद, P, H, D H देखो, जोड़नी दा चेनल लगया है, P, H, D क्योंकि P, H, D नूँ असी अंग्रेज जी देवेचे, S परकारदेनाल, P देनाल, H जोड़के लख दे हाँ ते H दे लाउने हाँ, जड़ी बिंदी है, ते D नू, S परकारदेनाल लख दे हाँ ता P, H दे विचाले, जोड़नी दा चेनल लागे, S परकारदेनाल लखाँगे जिमें B, S, C है जो, S परकारदेनाल लख देनाल, B तो बाद बिंदी, S दे नाल C लिखी जान दे है, ते फिर बिंदी ता S ते C दे विचाले जोड़नी पादेती है, एसे परकारदेनाल, I, S, I तो बाद बिंदी, फिर A तो बाद बिंदी, S तो बाद बिंदी एहे, साड़े कोल, बिंदी दे उदा अर्नहन, यानि की बिंदी दी वारतों सी शावद संखेप दे लई कर दे हाँ जिमें प्रोफेसर लिखन दे लई असी, एस परकारदेनाल, इस दा शावद संखेप बना लेनी हाँ, एस परकारदेनाल, जिमें सरदार लिखन दे लई, एस परकारदेनाल, जिमें मास्टर लिखन दे लई, एस परकारदेनाल, इहे, अखर दे अग्गे, ते थले, एस पर का अरदे नाल बनाई जान्दी है ए है बिंदी दिवारतो ता असी इनना सारे विश्राम चिन्ना दे बारे गाल कर चुके हां एक एक करके होन तुसी आपनी अबयास बुष्थ का देविच देखना है कि कि ते केडा चेन लगया है ते उस दे की पावन जे तुसी इसनू त्य आंदे नाल देखना शुरू कर देऊंगे ता विश्राम चिन्ना दे बारे तुहां नू जानकरी हुंदी रहेगी ते ओस वाग दे पावसमजन दे विच्वी तुहां नू सायता मिलेगी ता आप सब विद्यार्थियां ने अबयास करना है फेर तो मिलांगे कोई नमाद देन बिंदू लेके आप सब विद्यार्थियां दा बहुत बहुत तानवाद